फंस गए हैं केजरीवाल, क्योंकि ईडी के बाद अब सीबीआई की कस्टडी में जाने वाले हैं। 15 अप्रैल को केजरीवाल अगर तिहाड़ के बाहर आ भी गए तो फिर फौरन सीबीआई उन्हें अपनी कस्टडी में ले लेगी। समीकरण कुछ ऐसे ही बनते दिखाई दे रहे हैं। arvind kejriwal का केस भी मनीष सिसोदिया के ही रास्ते पर आगे बढ़ता हुआ फिलहाल दिखाई दे रहा है और वो रास्ता बहुत ज्यादा बचा हो ऐसा दिखाई नहीं देता है। मैं बताती हूं आपको वो पांच वजह कि क्यों arvind kejriwal की सीबीआई कस्टडी अब तय है। पहली वजह, ईडी की मौजूदा जो भी कार्रवाई आप देख रहे हैं इसकी शुरुआत सीबीआई ने की थी। पिछले साल 17 अक्टूबर को सबसे पहले सीबीआई ने ही शराब नीति पर मामला दर्ज किया था और सीबीआई की ये कार्रवाई दिल्ली के एलजी वीके सक्सेना के आदेश के बाद हुई थी। अब देखिए, शराब नीति को बनाने और लागू करने में मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप की जांच ईडी कर रही है, जबकि पॉलिसी बनाते समय जो कथित गड़बड़ी हुई थी उसी के ऊपर केंद्रित है सीबीआई की जांच। तो मतलब साफ है कि एक बार जब ईडी की रिमांड खत्म हो जाएगी तो फिर सीबीआई केजरीवाल को रिमांड पर लेने के लिए अदालत का रुख जरूर करेगी। दूसरी वजह, मनीष सिसोदिया को पहले सीबीआई ने गिरफ्तार किया था और बाद में ईडी ने जेल से ही उन्हें अरेस्ट कर लिया। तो ऐसे में ये साफ है कि शराब नीति में जब छानबीन ईडी और सीबीआई दोनों कर रही है तो पहले या बाद में पूछताछ भी दोनों ही एजेंसियां करेंगी। अब देर हो या सबेर हो, नंबर जरूर आएगा। मनीष सिसोदिया की ही तरह arvind kejriwal की राह भी आसान नहीं है। तीसरी वजह, मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका का विरोध करने के दौरान सीबीआई ने कोर्ट में यह बताया था कि आबकारी नीति घोटाला मामले में कुछ और हाई प्रोफाइल लोगों की गिरफ्तारियां आगे भी हो सकती हैं। अब खुद ही सोचिए कि मनीष सिसोदिया जैसे बड़े कद के नेता की गिरफ्तारी के बाद भी आम आदमी पार्टी में या दिल्ली सरकार में कोई दूसरा हाई प्रोफाइल शख्स बचा है क्या? संकेत साफ है, arvind kejriwal. चौथी वजह, सीबीआई ने आज अदालत में यह कहा है कि उसके पास arvind kejriwal के खिलाफ पर्याप्त सबूत हैं। सीबीआई ने यह बताया कि एक बड़े बिजनेसमैन ने पहले arvind kejriwal से मुलाकात की और केजरीवाल ने उन्हें आबकारी नीति के जरिए समर्थन का पूरा भरोसा दिलाया। मतलब सीबीआई केजरीवाल पर सीधे आरोप लगा रही है। पांचवी वजह, शराब नीति घोटाले के अलावा सीबीआई दिल्ली जल बोर्ड में भी कथित अनियमितताओं के मामले की जांच फिलहाल कर रही है और ये एकमात्र विभाग था जो कि arvind kejriwal के पास बहुत थोड़े से समय के लिए था, वरना arvind kejriwal अपने पास कोई भी मंत्रालय, कोई भी विभाग रखते ही नहीं है। मतलब ऐसे नहीं तो वैसे केजरीवाल तक सीबीआई की जांच पहुंचना तय है।